अब नवयुग की गंगोत्री से बही ज्ञान की धारा है। हम युग का निर्माण करेंगे, यह संकल्प हमारा है। हम बदलेंगे, युग बदलेगा, यही हमारा नारा है। सद्विचार घर घर पहुंचाएं, यह कर्तव्य हमारा है। चलो बढ़ें कुछ अच्छा कर लें, युग ने हमें पुकारा है। धरती स्वर्ग बनाएंगे, ये शुभ संकल्प हमारा है।
प्राचीन काल की गुरुकुल परंपरा में विद्यार्थियों का गुरुकुल में प्रवेश भी समारोह के साथ होता था और विदाई भी उत्सव के साथ होती थी। इससे विद्यार्थियों के मन मस्तिष्क में एक बहुत ही गहरी छाप पड़ती थी, जो उनके जीवन की अमूल्य निधि बन जाती थी। देव संस्कृति विश्वविद्यालय में उस प्राचीन परंपरा को पुनर्जीवित किया गया है। इस बार दीक्षांत समारोह उत्तराखंड की महामहिम राज्यपाल श्रीमती मार्गरेट अल्वा जी की उपस्थिति में बड़े ही हर्षोल्लास के साथ मनाया गया। आइए देखते हैं इसकी झलक।
हमारे सम्माननीय अतिथि, हमारे प्रांत उत्तराखंड की महामहिम राज्यपाल श्रीमती मार्गरेट अल्वा जी, उनके साथ हैं माननीय मंत्री श्री मातवर सिंह कंडारी जी, माननीय मंत्री श्री मदन कौशिक जी, हमारे सम्माननीय अतिथि आगे आ रहे हैं। चीन से आए हुए हमारे प्रतिनिधि सम्माननीय अतिथि महोदय से मिल रहे हैं। देवमंच पर अतिथियों के पहुंचते ही राष्ट्रगान होना है, इसके लिए हमारे राष्ट्रगान के लिए नियुक्त छात्र छात्राएं तैयार हैं। पांडाल पर उपस्थित सभी छात्र छात्राएं, अभिभावक, सम्माननीय अतिथि राष्ट्रगान के लिए सावधान की स्थिति में खड़े हुए हैं। सम्माननीय अतिथि देवमंच पर आ रहे हैं। दूसरे अतिथि जिनको अपना स्थान ग्रहण करना है, हमारे स्वयंसेवक उनको स्थान निर्धारित कर दें।
सावधान, राष्ट्रगान प्रारंभ।
जनगण मन अधिनायक जय हे भारत भाग्य विधाता। पंजाब सिंध गुजरात मराठा द्राविड़ उत्कल बंग, विंध्य हिमाचल यमुना गंगा उच्छल जलधि तरंग। तव शुभ नामे जागे, तव शुभ आशीष मागे, गाहे तव जय गाथा। जनगण मंगलदायक जय हे भारत भाग्य विधाता। जय हे जय हे जय हे जय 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 हे।
भारत माता की दीप प्रज्वलन हो रहा है, दैवी चेतना का आवाहन। ओम अग्नि नय सुपथाराय अस्मान् विश्वानि देववयुनानि विद्वान् युयोध्यस्मज्जुहुराणमेनो भूयिष्ठां ते नम उक्तिं विधेम। सभी लोग अपना स्थान ग्रहण कर लें। तृतीय दीक्षांत समारोह, गौरवशाली क्षण, हम सब अभिभूत हुए। हमारे सम्माननीय अतिथि देवमंच पर विराज विराजमान हुए, जिनकी हम प्रतीक्षा कर रहे थे। तुरंत ही हमारा कार्यक्रम कुलगीत से प्रारंभ होने जा रहा है। देव संस्कृति विश्वविद्यालय, परम पूज्य गुरुदेव के स्वप्नों का विश्वविद्यालय, ऋषियों के संकल्प का विश्वविद्यालय। कुल गीत में हम ऋषियों की उस भावनाओं को, ऋषियों के उन गौरवमयी संकल्पों को अनुभव करेंगे। कुल गीत के लिए हमारे सम्माननीय अतिथि यथास्थान खड़े हो जाएंगे। सभी पांडाल पर उपस्थित सभी भाई बहनों को कुल गीत के लिए खड़े होना है। कुल गीत प्रारंभ।
है मूल देव संस्कृति, दुख दैन द्वंद्व हारी, ऋषि तंत्र से सुपोषित है कुल ध्वजा हमारी। है मूल देव संस्कृति दुख दैन्य द्वंद्व हारी। ऋषि तंत्र से सुपोषित है कुल ध्वजा हमारी। सूक्ष्म कुल पिता का सानिध्य बन गई है। उनके अमोघ चिंतन की शक्ति अक्षयी है। उनसे ऋतंभरा की पाई यहाँ प्रखरता। कुल मातु से मिली है संवेदना सजलता। अब शांत हो सकेगा विप्लव विनाश भारी। ऋषि तंत्र से सुपोषित है कुल ध्वजा हमारी। है मूल देव संस्कृति दुख दैन्य द्वंद्व हारी। ऋषि तंत्र से सुपोषित है कुल ध्वजा हमारी। विस्तार देव संस्कृति का विश्व में करेंगे। आत्मीय भावना से हम हर हृदय भरेंगे। हम होंगे संघ मित्रा, हम विश्व मित्र होंगे। उत्कृष्ट हम सभी के चिंतन चरित्र होंगे। बदलेगी सबकी जीवन शैली अनिष्टकारी। ऋषि तंत्र से सुपोषित है कुल ध्वजा हमारी। है मूल देव संस्कृति दुख दैन्य द्वंद्व हारी। ऋषि तंत्र से सुपोषित है कुल ध्वजा हमारी। ऋषि तंत्र से सुपोषित है कुल ध्वजा हमारी। ऋषि तंत्र से सुपोषित है कुल ध्वजा हमारी।
सभी अपना स्थान ग्रहण कर लें। कार्यक्रम को अगला क्रम देने के लिए कुल सचिव महोदय डॉक्टर आर पी कर्मयोगी जी।
मैं माननीय कुलाधिपति महोदय से प्रार्थना करता हूँ कि वे दीक्षांत समारोह के शुभारंभ करने की घोषणा करने की कृपा करें।
मैं दीक्षांत समारोह के शुभारंभ की घोषणा करता हूँ।
अगले क्रम में माननीय कुलपति जी विश्वविद्यालय का प्रगति प्रतिवेदन प्रस्तुत करने की कृपा करें डॉक्टर एस पी मिश्र जी।
देवभूमि उत्तराखंड की महामहिम राज्यपाल श्रीमती मार्गरेट अल्वा जी, जो इस देश के उन जागरूक महिलाओं में आपका नाम है जिसे लोकसभा व राज्यसभा में पांच बार प्रतिनिधित्व करने का सुअवसर प्राप्त हुआ, जिनके व्यक्तित्व की सराहना करते हुए वोमेन एम्पावरमेंट के अग्रणी के रूप में रखा गया और एक स्पष्ट, तार्किक और प्रभावशाली स्पोक्समैन के रूप में आरंभ से ही जाना गया है। हम आपका पूरे विश्वविद्यालय परिवार की ओर से हार्दिक अभिनंदन करते हैं। हमारे shantikunj के मनीषी, अखिल विश्व gayatri Pariwar के प्रमुख, प्रखर वक्ता, लेखक एवं संत मनोभूमि से ओतप्रोत हमारे अभिभावक व इस विश्वविद्यालय के माननीय कुलाधिपति डॉक्टर प्रणव पांड्या जी, हमारे बीच श्री मातवर सिंह कंडारी जी आने वाले थे जो नहीं आ पाए, हम उनका भी स्वागत करते हैं। हम सबके प्रिय जनप्रतिनिधि, शहरी विकास, पर्यटन एवं गन्ना विकास मंत्री श्री म-, श्री मदन कौशिक जी, मंचासीन सम्मानित सदस्य, प्रेस मीडिया से जुड़े सभी आत्मीय बंधु, हमारे सम्माननीय अतिथिगण, भाइयों और बहनों, इस देव संस्कृति विश्वविद्यालय में आप सभी का विश्वविद्यालय परिवार, shantikunj, ब्रह्मवर्चस शोध संस्थान एवं क्षेत्र में काम कर रहे लाखों gayatri Pariwar की ओर से हम स्वागत और अभिनंदन करते हैं। शिक्षा जगत में सार्थक क्रांति लाने का एक छोटा परंतु महत्वपूर्ण प्रयास है। जनता के छोटे अंशदान व सहयोग का अनूठा उदाहरण है। सेवाभावी आचार्य, आचार्य व समस्त कर्मचारियों द्वारा सिद्धांतों का जीवन जीते हुए सेवा का अनुपम उदाहरण है। देश व समाज को सक्षम करने हेतु नई पीढ़ी बनाने में हमने लकीर से परिपाटी से हटकर एक नया मॉडल बनाने का प्रयास किया है, जिससे समाज की वर्तमान स्थिति सुधरेगी और सही दशा मिलेगी। देव संस्कृति के व्यापक शिक्षण और शोध हेतु इस विश्वविद्यालय की छोटी सी यात्रा में हमने सब कुछ पाया है, खोया कुछ भी नहीं। यह उपलब्धि हमारे गुरु कृपा से हुई है। हमारे गुरु हमारे इस विश्वविद्यालय के पूज्य कुलपिता एवं कुलमाता हैं, जिन्हें हम वास्तविक आचार्य, रियल आचार्य, युग ऋषि, मनीषी और विश्वव्यापी युग निर्माण अभियान के क्रांति दूत के रूप में जानते हैं। इनके सशक्त माध्यम के रूप में आरंभ से ही हमारे माननीय कुलाधिपति श्रद्धेय डॉक्टर प्रणव पांड्या जी रहे हैं। यह सर्वमान्य सत्य है कि उनका विजन, उनकी दूरदर्शी कल्पना, स्नेहपूर्ण अभिभावकत्व का परिणाम है यह विश्वविद्यालय।
सात वर्षों के इस विश्वविद्यालय ने देश ही नहीं भारत के दूर देशों में राष्ट्र का गौरव बढ़ाया है। विश्वव्यापी दृष्टिकोण इस विश्वविद्यालय की मौलिक विशेषता है। रूस, Germany, Italy, UK, US, Iran, Korea, चीन आदि देशों में परोक्ष और प्रत्यक्ष रूप से जुड़कर विश्वविद्यालय ने कई क्षेत्रों में शोध और प्रशिक्षण का कार्य आरंभ किया है। अनेकों युग प्रश्नों का हल खोजने के लिए युग मनीषिका को जागृत करते हुए विदेशों में सार्थक प्रयास निरंतर जारी हैं। इस दीक्षांत समारोह के अवसर पर जियांगसी यूनिवर्सिटी चाइना के वाइस प्रेसिडेंट एवं डीन हमारे बीच बैठे हैं। योग विज्ञान के क्षेत्र में विश्वविद्यालय के महत्वपूर्ण योगदान को ध्यान में रखते हुए इन्होंने हमसे सहयोग मांगा है। हमारे माननीय कुलाधिपति जी की विदेश यात्राओं में भी वैकल्पिक चिकित्सा और योग के क्षेत्र में अन्य विश्वविद्यालयों द्वारा सहयोग की अपेक्षा की गई है। उपलब्धियों का सिलसिला अविराम है। राष्ट्रीय स्तर एवं अंतर्राष्ट्रीय स्तर की प्रतियोगिताओं में, विशेषकर योग विज्ञान की प्रतियोगिताओं में प्रथम स्थान रहकर स्वर्ण पदक प्राप्त कर हमारे विद्यार्थियों ने राष्ट्र एवं उत्तराखंड राज्य का गौरव बढ़ाया है। यही नहीं, हमारे राष्ट्रीय स्वयं सेवा सेवा योजना के विद्यार्थियों का चयन गणतंत्र दिवस की परेड में होना, राष्ट्रमंडल खेलों हेतु प्रशिक्षित गाइड के रूप में चयन होना हमारे लिए गौरव की बात है। इसके साथ साथ विश्वविद्यालय द्वारा अन्य विश्वविद्यालयों के विद्यार्थियों को प्रशिक्षण प्रदान करना, भारतीय संस्कृति के छात्रों को अंतर्राष्ट्रीय विश्वविद्यालय प्रतियोगिता में प्रथम पुरस्कार होना, इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ मैनेजमेंट में आयोजित सेमिनार में भारतीय संस्कृति एवं पर्यटन विभाग की हेड ऑफ डिपार्टमेंट द्वारा प्रस्तुत शोध को बेस्ट पेपर के रूप में मान्यता मिलना, राष्ट्रीय एवं अंतर्राष्ट्रीय स्तर के रिसर्च जर्नल में हमारे कई शोध पत्रों का प्रकाशन, यह बताता है कि विश्वविद्यालय निरंतर प्रगति के राह पर अग्रसर है। उत्तराखंड राज्य में ये विश्वविद्यालय एक अग्रणी भूमिका निभा रहा है। उत्तराखंड के साथ साथ उत्तर प्रदेश, बिहार एवं झारखंड राज्य के प्रत्येक जिले के विद्यालयों के लिए योग प्रशिक्षण हेतु विश्वविद्यालय को भारत सरकार के स्वास्थ्य मंत्रालय के आयुष विभाग द्वारा चुना गया है। आयुष के डॉक्टर्स हेतु योग का प्रशिक्षण आदि कई कार्य, महत्वपूर्ण कार्य विश्वविद्यालय को सौंपे गए हैं। Uttarakhand police, Uttar Pradesh police, PSC, Bharat सीमा तिब्बत पुलिस, थल सेना, वायु सेना के जवानों हेतु भी विशेष योग शिविर लगाना हमारी सफलताओं का एक अंश है। अभी हाल में उत्तराखंड सचिवालय के अधिकारियों हेतु योग का प्रशिक्षण विश्वविद्यालय द्वारा संपन्न कराया गया। हम अपने महामहिम को बताना चाहते हैं कि इसी आधार पर उत्तराखंड के विधानसभा के माननीय सदस्यों हेतु योग प्रशिक्षण की स्वीकृति हमें प्राप्त हुई है।
दूरस्थ शिक्षा के माध्यम से विश्वविद्यालय ने कई नई उड़ान शुरू की है। जिला जेल हरिद्वार के कैदियों हेतु हमने नए पाठ्यक्रम बनाए हैं, जिसे पूरा करने और लागू करने का निर्णय लिया जा चुका है। छोटे कार्यकाल में विश्वविद्यालय ने योग आरोग्य polyclinic, psycho clinic, holistic health management के द्वारा शारीरिक और मानसिक रोगों के उपचार हेतु नए मॉडल समाज को दिए हैं, जिसे जानने की उत्सुकता देश और विदेश के उच्च उच्च स्तरीय शिक्षण संस्थानों ने दिखाई है। साइको स्पिरिचुअल मॉडल, यज्ञ थेरेपी, स्पिरिचुअल काउंसलिंग हमारी विशेषता है। आज विश्वविद्यालय में तीनों शिक्षा सत्रों के 1100 से अधिक विद्यार्थी इसमें उपाधि प्राप्त करेंगे, जिनमें 19 गोल्ड मेडल आज दिए जा रहे हैं। परंपरागत ज्ञान के साथ आधुनिक ज्ञान का समावेश हमारी नैसर्गिकता है। गीता और ध्यान का पाठ पढ़ाने का हमें गुमान है। Art of living, life management और साइंटिफिक spirituality को हमने छात्र छात्राओं के जीवन में समावेश किया है। प्रसन्नता की बात है कि 2001 में मात्र 52 स्टूडेंट से प्रारंभ हुआ यह देव संस्कृति विश्वविद्यालय अभी हम हमारे पास में 3000 से अधिक जो रेगुलर कोर्सेज में लोग शिक्षा ले चुके हैं और 10,000 से अधिक विद्यार्थी दूरस्थ शिक्षा के माध्यम से शिक्षित हो चुके हैं। भविष्य की योजनाएं व स्वप्न है जो हमारे पूरे होकर रहेंगे, यह हमारा विश्वास है। स्वार्थपरता से दूर जनमानस की पीड़ा को समझते हुए सभी भाई बहनों का यह सम्मिलित प्रयास है और इन प्रयासों के ऊर्जा स्रोत हैं हमारे अभिभावक, हमारे प्रिय कुलाधिपति श्रद्धेय डॉक्टर साहब। हमारी प्रगति यात्रा का विवरण इससे भी रोचक और रोमांचक है, लेकिन हम अपनी बात यह कहकर विराम देना चाहते हैं कि देव संस्कृति कर विस्तृत नया इतिहास बनाना है, होगा निश्चित यह स्वप्नपूर्ण, बस आगे बढ़ते जाना है। ओम शांति।
विश्वविद्यालय के संकाय अध्यक्ष प्रोफेसर ओपी मिश्र जी।
माननीय कुलाधिपति महोदय, मैं संकायाध्यक्ष श्रीमान के सम्मुख सत्र 2006-2007, 2007-2008 एवं 2008-2009 के उन सभी अभ्यर्थियों को प्रस्तुत करता हूँ जिन्होंने पीएचडी, स्नातकोत्तर, डिप्लोमा, प्रमाण पत्र एवं दूरस्थ शिक्षा माध्यम से पूर्ण किए गए डिप्लोमा एवं प्रमाण पत्र परीक्षा उत्तीर्ण कर उपाधि योग्यता प्रमाणित की है।
इस विश्वविद्यालय का कुलाधिपति होने के नाते मुझे जो अधिकार प्राप्त है उनका प्रयोग करते हुए मैं आपको इस विश्वविद्यालय की पीएचडी, मैं चाहूँगा कि सब लोग खड़े हो जाएं, जो डिग्री ले रहे हैं वो लोग सब खड़े हो जाएं। जो आज पीएचडी स्नातकोत्तर, पोस्ट ग्रेजुएशन, डिप्लोमा, प्रमाण पत्र एवं दूरस्थ शिक्षा के माध्यम से पूर्ण किए गए डिप्लोमा एवं प्रमाण पत्र की उपाधि जो दी जा रही है वो सब खड़े हो जाए। मैं आपको इस विश्वविद्यालय की पीएचडी, स्नातकोत्तर, डिप्लोमा, प्रमाण पत्र एवं दूरस्थ शिक्षा माध्यम से पूर्ण किए गए डिप्लोमा एवं प्रमाण पत्र की उपाधि प्रदान करता हूँ और आदेश देता हूँ कि आप अपनी वाणी, जीवनचर्या तथा व्यवहार में सदैव अपने को उक्त उपाधि के योग्य प्रमाणित करें।
मैं माननीय कुलाधिपति महोदय के कर कमलों द्वारा पीएचडी उपाधि प्राप्त करने हेतु अभ्यर्थियों को प्रस्तुत करता हूँ। भारतीय संस्कृति एवं पर्यटन अध्ययन श्री गोवर्धन लाल संगतीरा, श्री मनोज कुमार राव, श्रीमती मोना। प्राच्य अध्ययन अभिनव जायसवाल, Gayatri, श्री शिवनारायण, मनोविज्ञान आरती गुप्ता, अर्चना दुबे, अखिलेश्वर साव, अविनाश बिहारिया, मनीषा शुक्ला, नम्रता बिहारिया, पूजा कौशिक, प्रज्ञा राणा, रश्मिता चतुर्वेदी, रीना सैनी, रितु मिश्रा, शालिनी शर्मा, स्मिता सिंह, सजना कौर सोढ़ी, Shweta, Vandana Chauhan, Vidyabhushan Verma, Vinita Sharma. Scientific spirituality and cosmology Shambhavi Mishra. मानवीय चेतना एवं योग विज्ञान आराधना, अमृतलाल, भानु प्रकाश जोशी, भावना श्रीवास्तव, चारू शर्मा, दयानंद सिन्हा, कामता प्रसाद, इंदु शर्मा, रजनी मकवाना, राजेश कुमार, रीमा श्रीवास्तव, रितु पांडे, सरस्वती रतूड़ी, सीमा चौहान, शमशेर सिंह, शिखा, सुनील कुमार देशमुख, सुमन चौधरी, विजय कुमार सिंह। अब मैं महामहिम राज्यपाल जी से निवेदन करता हूं कि सत्र 2006-2007, 2007-2008 एवं 2008-2009 की स्नातकोत्तर परीक्षाओं में सर्वोच्च अंक प्राप्त करने वाले विद्यार्थियों को स्वर्ण पदक प्रदान करने की अनुकंपा करें।
2005-2007 एमएससी नैदानिक मनोविज्ञान तथा 2007-2009 एमएससी योग विज्ञान श्री हिमाद्री कुमार साव। 2006-2008 नरेंद्र घामाई एमए भारतीय संस्कृति एवं पर्यटन अध्ययन। 2006-2009 श्री गोपाल कृष्ण बीएससी। 2006-2009 कुमार कुमारी शशि बीए। अब मैं श्रद्धेय कुलाधिपति जी से प्रार्थना करता हूं कि वह विषयवार सर्वोच्च अंक प्राप्त करने वाले छात्र छात्राओं को स्वर्ण पदक प्रदान करने की अनुकंपा करें। विषयवार स्वर्ण पदक वर्ष 2005-2007 भारतीय संस्कृति एवं पर्यटन अध्ययन अर्चना गौतम। पत्रकारिता एवं जनसंचार संध्या द्विवेदी। योग विज्ञान एवं समग्र स्वास्थ्य 2007-2009 तथा मनोविज्ञान 2005-2007 हिमाद्री कुमार साव। वर्ष 2006-2008 भारतीय संस्कृति एवं पर्यटन अध्ययन नरेंद्र घामाई। मनोविज्ञान सुकीर्ति प्रियदर्शिनी।
पत्रकारिता एवं जनसंचार ईशा सिंगल। योग विज्ञान एवं मानव उत्कर्ष सविता। स्वर्ण पदक वर्ष 2007-2009 भारतीय संस्कृति एवं पर्यटन अध्ययन किरण तिवारी। पत्रकारिता एवं जनसंचार मेघा। मनोविज्ञान ऋचा पांडे। माननीय कुलाधिपति महोदय, आपसे निवेदन है कि समस्त उपाधि, डिप्लोमा एवं प्रमाण पत्र धारकों को अनुशास्ति देने की कृपा करें।
सभी छात्र छात्राएँ खड़े हो जाएंगे अपने स्थान पर दीक्षा के लिए।
मेरे साथ साथ मंत्र को दोहराएंगे। ओम अग्ने व्रतपते व्रतम चरिष्यामि तच्छकेयम ते नर्द्या समिदमः अमृतत तत् उपैमि। इसका हिंदी आपको याद रहे इसलिए व्रतों के पालक ईश विभूति अग्निदेव, मैं व्रत का आचरण करूंगा। यह कर सकूं, यह रिद्धि मुझे प्राप्त हो, इसके लिए मैं दुर्बल असत्य भाव से हटकर सत्यनिष्ठा को प्राप्त होने का संकल्प ले रहा हूं और उस पर आरूढ़ हो रहा हूं।
सभी अपने स्थान पर बैठ जाएं। अगले क्रम में हमारे विशिष्ट अतिथियों का, मुख्य अतिथियों का मार्गदर्शन प्राप्त होगा। सर्वप्रथम आज के समारोह के विशिष्ट अतिथि माननीय मदन कौशिक जी, मंत्री शहरी विकास, पर्यटन एवं गन्ना विकास मंत्री।
देव संस्कृति विश्वविद्यालय के दीक्षांत समारोह में इस कार्यक्रम के मुख्य अतिथि महामहिम राज्यपाल श्रीमती मार्गरेट अल्वा जी, देव संस्कृति विश्वविद्यालय के कुलाधिपति आदरणीय श्रद्धेय डॉक्टर प्रणव पांडा जी, कुलपति आदरणीय मिश्रा जी, कुल सचिव श्री कर्मयोगी जी, यहाँ पर उपस्थित आज जिन्होंने डिग्री प्राप्त की ऐसे सभी विद्यार्थीगण, पत्रकार मित्रों और इस दीक्षांत समारोह में सभी शोभा बढ़ा रहे भाई और बहनों, सबसे पहले तो मैं उन सब विद्यार्थियों को जिन्होंने आज देव संस्कृति विश्वविद्यालय की डिग्री यहाँ पर चाहे वो किसी भी रूप में हो प्राप्त की है, अपनी ओर से हार्दिक शुभकामनाएं देता हूँ। महामहिम राज्यपाल, चूँकि उत्तराखंड राज्य में राज्यपाल बनने के बाद इस गंगा नगरी में, इस तीर्थ नगरी में पहली बार आई है, इसलिए मैं हरिद्वार का विधायक होने के नाते भी आपका हार्दिक स्वागत और अभिनंदन करता हूं। यह उत्तराखंड राज्य जनसंख्या की दृष्टि से छोटा राज्य है, लेकिन आज आधुनिक युग में जब हम पूरे विश्व में भारत, अपने देश, अपने राष्ट्र हिंदुस्तान को महसूस कराना चाहते हैं, जब हम अपने देश हिंदुस्तान की संस्कृति और संस्कारों को दुनिया में दिखाना चाहते हैं, तो उस स्थिति में छोटा सा राज्य अपना महत्वपूर्ण स्थान रखता है। और इस राज्य में भी यदि उन संस्कारों में देव संस्कृति विश्वविद्यालय का वर्णन ना हो तो तब ये बात अधूरी रह जाएगी। मैं डॉक्टर प्रणव पांडा जी को धन्यवाद देना चाहता हूं कि न केवल भारतवर्ष में अपितु दुनिया में भारत के संस्कारों को, भारत की संस्कृति को आपने जिस रूप में प्रस्तुत किया है, यह देखते ही बनता और लगता है कि हिंदुस्तान की संस्कृति और संस्कार कहीं ना कहीं आपके माध्यम से पूरी दुनिया में फैल रहे हैं। इसलिए मैं इसके लिए आपको धन्यवाद देना चाहता हूं। डॉक्टर प्रणव पांडे जी को धन्यवाद इसलिए भी देना चाहता हूं कि पूर्व में जब मैं शिक्षा मंत्री था तो मैंने आपसे निवेदन किया कि राज्य नया है और इस राज्य में हम चाहते तो हैं कि अपने उन सारे संस्कारों को उस सारी शिक्षा में सम्मिलित करें, लेकिन हमारे पास संसाधनों की कमी है। मैं बधाई देना चाहता हूं डॉक्टर साहब को, इन्होंने कहा कि संसाधनों की कमी होगी, लेकिन आप जिस रूप में संस्कार देना चाहते हैं, देव संस्कृति विश्वविद्यालय और shantikunj सरकार के साथ खड़ा है और आपने मेरे सारे अध्यापकों को यहाँ पर रखकर विभिन्न विभिन्न चरणों में जिस प्रकार से योग से लगाकर और अन्य कार्यक्रमों में उनको वो सारी जानकारी दी, इसके लिए भी मैं आपको बधाई देना चाहता हूं। और यही नहीं, अभी चर्चा हो रही थी, डॉक्टर साहब बता रहे थे कि केवल उत्तराखंड राज्य नहीं अपितु आज उत्तर प्रदेश, बिहार और देश के विभिन्न राज्य जो कहीं ना कहीं योग और अन्य माध्यमों से जुड़ना चाहते हैं, तो देव संस्कृति विश्वविद्यालय उनको उसी रूप में सहयोग कर रहा है। प्रिय विद्यार्थियों, मैं आपसे भी ये कहना चाहता हूं कि आप देव संस्कृति विश्वविद्यालय से आज आपने उपाधि प्राप्त की है। देव संस्कृति विश्वविद्यालय के नाम के अनुरूप ही जिस प्रकार से देव संस्कृति विश्वविद्यालय पूरी दुनिया में, पूरे देश में अपनी एक अमिट छाप छोड़ रहा है, और आपके माध्यम से भी ये पूरे देश और हिंदुस्तान में या देश के बाहर जहां भी आप जाएं, जहां आप देश की उस संस्कृति और संस्कारों को कहीं ना कहीं प्रदर्शित करेंगे, वहीं देव संस्कृति विश्वविद्यालय और ये उत्तराखंड छोटा सा राज्य भी आप उसका प्रतिनिधित्व करेंगे। मैं आपसे ऐसा निवेदन करना चाहता हूं। मैं देव संस्कृति विश्वविद्यालय के सभी स्टाफ से, चाहे वो टीचिंग स्टाफ हो, नॉन टीचिंग स्टाफ हो, डॉक्टर श्रद्धे प्रणव पांडा जी से भी यह निवेदन करना चाहता हूं कि आप इस उत्तराखंड राज्य में जो अभी केवल नौ वर्ष हुए हैं राज्य को आगे बढ़ने के लिए कहीं ना कहीं अपने हर क्षेत्र में प्रयास कर रहा है, उस प्रयास में आपका योगदान इसी रूप में बना रहे और आपके योगदान से कहीं ना कहीं ये राज्य अपनी उस गरिमा को प्राप्त करे जिसकी कल्पना यहाँ की चौरासी लाख लोग ही नहीं अपितु हिंदुस्तान के सौ करोड़ लोग करते हैं। इसी निवेदन के साथ आपको बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत, जय उत्तराखंड।
बहुत बहुत धन्यवाद माननीय कौशिक जी, आपके अपनत्वपूर्ण विचारों ने हम सबका मनोबल बढ़ाया। कुल सचिव जी।
इस प्रखर उद्बोधन के पश्चात श्रद्धेय कुलाधिपति महोदय, आपसे निवेदन है कि दीक्षांत समारोह के अवसर पर अपना आशीर्वचन प्रदान करने की कृपा करें।
एक बार प्रार्थना करता हूँ, सब कमर सीधी कर लें। Gayatri महामंत्र सविता देवता की उपासना का मंत्र है, सार्वभौम है, अपौरुषेय है। It doesn't belong to any religion, it belongs to everyone. As sun belongs to everyone, the Gayatri Mantra is for everyone. The meaning of the Gayatri Mantra in English is may Almighty illuminate our intellect to righteous path. उस सविता देवता से प्रार्थना है, परमात्मा से प्रार्थना है कि उनका प्राण स्वरूप, सुख स्वरूप, दुखनाशक, श्रेष्ठ, तेजस्वी, पापनाशक दिव्य तेज हमारे अंतःकरण में प्रवेश करे, ताकि हम सन्मार्ग पर चल सकें। सन्मार्ग पर चलने की प्रेरणा, सद्बुद्धि के मार्ग पर चलने की प्रेरणा। ॐ भूर्भुवः स्वः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो नः प्रचोदयात्। ॐ गुरुर्ब्रह्मा गुरुर्विष्णु गुरुरेव महेश्वरः गुरुः साक्षात् परब्रह्म तस्मै श्री गुरुवे नमः। अखण्डमण्डलाकारं व्याप्तं येन चराचरं तत्पदं दर्शितं येन तस्मै श्री गुरुवे नमः। तस्मै श्री गुरुवे नमः। आज देव संस्कृति विश्वविद्यालय के इस तीसरे दीक्षांत समारोह के पावन अवसर पर परम पूज्य गुरुदेव परम वंदनीय माता जी की सूक्ष्म उपस्थिति में मंच पर विराजमान हमारे प्रदेश की महामहिम श्रीमती मार्गरेट अल्वा जी, राज्यपाल उत्तराखंड, माननीय श्री मदन कौशिक जी, मंत्री शहरी विकास, पर्यटन एवं गन्ना विकास उत्तर उत्तराखंड, हरिद्वार के हमारे अपने आत्मीय, जैसा कि आपने उनके ओजस्वी उद्बोधन से भी सुना कि वो हमको कितना आत्मीय मानते हैं, स्थानीय विधायक भी हैं। Professor Zhou Zhengin, vice president of Jiangxi University of TCM China, Doctor Le Yimin, Dean International Education College, Jiangxi University of TCM China, who are especially present here today with in this convocation. You are most welcome. Uh, Doctor S P Mishra Sahab, कुलपति देव संस्कृति विश्वविद्यालय, प्रोफेसर ओ पी मिश्र साहब, डीन फैकल्टीज, डॉक्टर कर्मयोगी जी, रजिस्ट्रार देव संस्कृति विश्वविद्यालय, हमारे बीच में बैठे हुए प्रशासन के अन्य अधिकारीगण, हमारे बीच में बैठे हुए आज के जो प्रमुख हमारे ये कहा जाए कि जिनको आज के हीरो कहा जाए, आज के प्रमुख पात्र कहा जाए, हमारे छात्र छात्राओं, प्यारे प्यारे बच्चों, हमारे पहले से भी हमारे बीच में काम करते रहे और उसके बाद अब समाज में काम कर रहे हमारे पुराने बच्चे, प्यारे प्यारे बच्चे और अभी के हमारे प्यारे प्यारे बच्चे, सभी यहाँ मौजूद सभी छात्र छात्राएँ, आचार्यगण, आचार्य बहनें, हमारे बीच में विराजमान shantikunj के सभी वरिष्ठ भाई, हमारे अग्रज बंधु, हमारे बीच में बैठे हुए प्रेस और पत्रकारिता से जुड़े हुए, मीडिया से जुड़े हुए सभी हमारे वरिष्ठ भाई जो समय समय पर हमारा मार्गदर्शन करते रहते हैं, यहाँ आज, आज यहाँ उपस्थित हैं, आप सभी और अन्य सभी shantikunj के कार्यकर्ता भाइयों। ये बड़ा विलक्षण संयोग है कि आज हम एक नारी शक्ति के माध्यम से अपने बच्चों को उपाधि प्रदान करवा रहे हैं। और नारी शक्ति भी वो जो हमारे देश की उच्चतम संसद पार्लियामेंट में पांच बार जो सदस्य रह चुकी हैं और उसके अलावा महत्वपूर्ण पदों पर रह चुकी हैं, और उसके साथ साथ ऐसा उचित समझा गया कि राष्ट्रपति द्वारा कि उनको उत्तराखंड राज्य में भेजा जाए। मैं समझता हूँ आपको मैडम बहुत अच्छा समझ के भेजा गया, क्योंकि यहाँ पर नारी शक्ति वास्तव में जागृत है, उसको आपकी ज़रूरत थी, तो एक कुशल मार्गदर्शक की ज़रूरत थी। आ, मैंने देखा है उत्तराखंड में स्थान पर स्थान पर जाकर के कि नारी शक्ति किस तरह से घास का बोझ लेकर के चलती है। और आ, मैं पुरुष भाई बैठे हैं सबके लिए नहीं कह रहा हूँ, उनके लिए कह रहा हूँ जो पहाड़ पर बैठे हैं। वो लोग शराब पीते हैं और हुक्का गुड़गुड़ाते हैं, बाकी जो काम सब बहनें करती हैं। नारी शक्ति को वास्तव में सशक्तिकरण की जो ज़रूरत है उसका एक नमूना देखना हो तो वो हमारे उत्तराखंड में देखा जा सकता है। उत्तराखंड प्रांत मुझे नहीं मालूम था, अभी कौशिक जी ने बताया कि चौरासी लाख यहाँ की यहाँ की आबादी है, तो चौरासी लाख योनियाँ होती हैं ऐसा सुना था, तो चौरासी लाख यहाँ की जनता भी है। तो चौरासी लाख जनता जो है वो सारे देश का नेतृत्व करने में सक्षम है। इस चौरासी लाख उत्तराखंड की जनता में इतनी ताकत है कि हम सारे देश को नेतृत्व दे सकते हैं, क्योंकि हम नगाधिराज हिमालय के ऊपर बैठे हुए हैं। हिमालय का शिखर पर्यटन की अनंत संभावनाएं, असीम संभावनाएं जहां मौजूद हों, ऐसे स्थान पर जहां हम विराजमान हैं, वहां मैं समझता हूं कि बहुत सारे काम ऐसे हो सकते हैं जो आप देव संस्कृति विश्वविद्यालय के माध्यम से करा सकते हैं। हमारे एक मंत्री जी भी मौजूद हैं, हमारे माननीय गवर्नर साहिबा मौजूद हैं, आप हमारे डीएम साहब मौजूद हैं, हमारे अन्य अधिकारी मौजूद हैं। आप सभी को ये अंदाज होगा कि बहुत सारे काम देव संस्कृति विश्वविद्यालय अपने ही कार्यकर्ताओं, अपने ही बच्चों के बलबूते बहुत बड़े बड़े असंभव काम करता रहा है। यहाँ हमने युवा शक्ति को जागृत किया है। gayatri Pariwar अपने आप में एक इतना बड़ा संगठन है जिसके बारे में मैं माननीय गवर्नर साहिबा का ध्यान आकर्षित करना चाहूँगा कि लगभग 10 करोड़ लोगों में gayatri Pariwar का निवास है, gayatri की चेतना का निवास है। वे किसी न किसी रूप में gayatri Pariwar के विभिन्न क्रियाकलापों से भी जुड़े हुए हैं। सारे देश में हमारी लगभग 4000 केंद्र हैं जहां उनके अपने भवन हैं। इसके अलावा लगभग लगभग इतने ही हमारे केंद्र ऐसे हैं जहाँ पर कि स्वाध्याय के लिए वाचनालय बने हुए हैं, जहाँ पर हमारे गुरुदेव गुरुसत्ता, जिन्होंने कि आज से लगभग निन्यानवे वर्ष पहले, next year we are going to celebrate his centenary, 2011 2012, he was born in 1911। तो 1911 में जन्म लिए हुए परम पूज्य गुरुदेव पंडित श्री राम शर्मा आचार्य जी का लिखा हुआ साहित्य जो 3200 किताबों के रूप में उपलब्ध है और हर विषय पर है, उन विषयों को पढ़ने वाले वाचनालय के रूप में, लाइब्रेरीज के रूप में ढेर सारे केंद्र, लगभग बीस हज़ार से ज़्यादा केंद्र पूरे देश में मौजूद हैं। ऐसे और विश्वविद्यालय, मैं समझता हूँ कि हमारे बीच में कुछ व्यवधान आ गया, परंतु मुझे लगता है कि व्यवधान बच रहेंगे नहीं, क्योंकि जो संस्था एक प्रामाणिक काम कर रही है उस प्रामाणिक संस्था को गवर्नमेंट भी रिकग्नाइज़ करती है और सभी रिकग्नाइज़ करते हैं, तो भारत से, अपने प्रांत से बाहर भी उनको केंद्र खोलने की अनुमति मिलनी चाहिए। ऐसा विचार करके हम लोगों ने केंद्र खोलने की अनुमति मांगी है और हमारे करीब करीब तीन हज़ार से ज़्यादा सेंटर केंद्र खोलने के लिए तैयार हैं। इससे उत्तराखंड का नाम ऊंचा होगा और उत्तराखंड के केंद्र तीन हज़ार से ज़्यादा सारे भारत में खुल जाएंगे। तो मैं समझता हूं कि इस भारतीय संस्कृति का इतना विस्तार होगा कि ये देखते देखते सारे भारत में देव संस्कृति महाविद्यालय जो हम खोलने का मन बना रहे हैं, उसमें न केवल हज़ारों लोगों को, लाखों लोगों को रोजगार मिलेगा, न जाने कितने बच्चे पढ़ेंगे जो वहाँ से शिक्षा लेकर के जाएंगे और विद्या लेकर के जाएंगे। तो मैं समझता हूँ कि ये हमारा एक प्रकल्प है जो हमने प्रस्तुत किया है शिक्षा मंत्री के सामने, माननीय शिक्षा मंत्री केंद्रीय सरकार के सामने और यूजीसी के सामने, कि हमारे यूनिवर्सिटी को एक एक अपवाद रूप में मान के, एक्सेप्शन मान के यहाँ पर इसको अनुमति दी जाए। तो मुझे पूरी उम्मीद है कि ऐसा संभव कुछ हो पाएगा। आज ये जो चार दिसंबर का की पावन वेला है, बड़ी महत्वपूर्ण है इस दृष्टि से भी है कि माननीय गवर्नर साहब पहली बार आई हैं हरिद्वार नगरी में। हरिद्वार नगरी उन्होंने सुना होगा कि धर्म नगरी है, तीर्थ नगरी है और मंदिरों की नगरी है, आश्रमों की नगरी है, उन्होंने सुना होगा। मैं उनको बताना चाहता हूँ कि ये ऐसे आश्रमों की नगरी है जो राष्ट्र के नवनिर्माण के लिए संकल्पित हैं। हम लोग राष्ट्र के लिए सब कुछ कर दिखाने के लिए यहाँ पर बहुत कुछ काम कर रहे हैं। जब आप थोड़ा और समय कभी लेकर के आएंगी, मैं आपको आमंत्रित करता हूँ उन सारे प्रकल्पों को देखने के लिए। आपदा प्रबंधन का कार्य जो हम लोग कर रहे हैं, जहाँ जहाँ कहीं भी ऐसी परेशानियाँ आती हैं वहाँ वहाँ हमारा ये विश्वविद्यालय और हमारा shantikunj हरिद्वार जो मुख्य केंद्र है हमारा, ब्रह्मवर्चस शोध संस्थान जहाँ के कार्यकर्ता विविध निरंतर रिसर्च में लगे रहते हैं, ब्रह्मवर्चस की एक प्रकार से साधना पद्धति के क्या प्रभाव पड़ते हैं वैज्ञानिक, इनके बारे में जानने की, ये सारे के सारे कार्यकर्ता मिलजुल करके काम करने के लिए तैयार हैं ताकि राष्ट्र के लिए सर्वांगीण प्रगति का पथ हम प्रशस्त कर सकें। मैडम, हम लोगों ने वैज्ञानिक अध्यात्मवाद को यहाँ पर एक महत्वपूर्ण विभाग के रूप में स्थापित किया है। विज्ञान और अध्यात्म का समन्वय, विज्ञान मस्तिष्क के माध्यम से सोचे और अध्यात्म हृदय के माध्यम से सोचे, दोनों का मिलन कैसे हो। लोगों ने ये मान के चला है कि अध्यात्म धर्म जो है वो एक अलग मार्ग है, उसको हमको नहीं विज्ञान से जोड़ना चाहिए। और विज्ञान ये कहता है कि नहीं, ये वैज्ञानिक नहीं है, धर्म वैज्ञानिक नहीं है, धर्म को वैज्ञानिक नहीं मानना चाहिए। हम लोगों ने हमारे गुरुदेव के लिखे हुए वचनों के आधार पर वैज्ञानिक अध्यात्मवाद की प्रतिष्ठापना की है और वैज्ञानिक अध्यात्मवाद यहाँ का एक विषय भी है। लाइफ मैनेजमेंट हम लोग यहाँ पढ़ाते हैं, जिसका क्लासेस मैं स्वयं लेता हूँ। गीता, ध्यान, इसके अलावा जीवन प्रबंधन। जीवन प्रबंधन हमारे बच्चों को बहुत प्रिय है, बच्चे से खूब प्रेम से अटेंड भी करते हैं क्लासेस, और उन सबको मैं बधाई देता हूँ जिन्होंने कि जीवन प्रबंधन के माध्यम से अपने जीवन को व्यवस्थित करने में बहुत कुछ मदद पाई है और आगे भी पाते रहेंगे यदि वो व्यवस्थित ढंग से जीवन प्रबंधन के साथ जुड़े रहेंगे। जीवन प्रबंधन एक ऐसी फैकल्टी है जिसमें कि हम जानते हैं, हम चाहते हैं कि हमारा जीवन व्यवस्थित हो, हमारे जीवन की सारी फैकल्टीज़, हमारे चार जो फैकल्टीज़ हैं, सेंसुअल डिज़ायर्स, इंद्रिय शक्ति, हमारा टाइम मैनेजमेंट, टाइम हमारा जो समय है वो, हमारे पास मॉनेटरी रिसोर्सेज हैं, अर्थ शक्ति, और लास्टली जो हमारे पास एक महत्वपूर्ण चीज़ है विचार, वैचारिक शक्ति। विचार संयम, समय संयम, अर्थ संयम और इंद्रिय संयम, ये चार संयमों का पालन, जो चार का मैनेजमेंट जो कर लेता है वो अपने रिसोर्सेज को सही ढंग से चैनलाइज कर सकता है। ये हम लोग सिखाते हैं यहाँ पर, और मुझे पूरी उम्मीद है कि इसके माध्यम से हमारे बच्चे जब जाएंगे कार्यक्षेत्र में, जैसा गए हैं, उनको जाने के बाद यहाँ से काम करने में बहुत मदद मिली है। अभी अभी मैडम आपके हाथों कुछ डिग्रीज दी गई, आपके हाथों कुछ गोल्ड मेडल प्रदान किए गए। ये बच्चे वो हैं, इनमें से कई बच्चे ऐसे हैं जो बाहर क्षेत्रों में जाके अपना नाम कमा रहे हैं, और जहाँ गए हैं, योग के क्षेत्र में हो, चाहे इंडियन कल्चर के क्षेत्र में हो, चाहे ये विभिन्न रूपों में मनोविज्ञान के क्षेत्र में हो, कॉस्मोलॉजी के क्षेत्र में हो, हर क्षेत्र में ये विभिन्न रूपों में न केवल इस राज्य का बल्कि अपनी संस्कृति का भी नाम रोशन कर रहे हैं। और आने वाले दिनों में हम अधिक संख्या में छात्र छात्राएं यहाँ से निकाल सकेंगे जो कि बाहर क्षेत्रों में जाकर के इस प्रदेश का और भारत देश का नाम ऊंचा कर सकें। इस विश्वविद्यालय के लगभग बाहर आठ विश्वविद्यालयों से एमओयू हो चुके हैं, संबंध हो चुके हैं, और लगभग लगभग बाहर से अब जैसे आपके सामने चाइनीज़ डेलीगेशन बैठा है, ये भी हमारे पास एक मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग के लिए आया है, जिसके माध्यम से हम लोग ये कोशिश करेंगे कि हम और चाइना दोनों मिलकर के कैसे साथ साथ काम कर सकते हैं। रशिया के साथ हमारा एमओयू ऑलरेडी साइन हो चुका है। International Institute of Vedic Sciences के साथ जुड़ करके हम लोग बहुत बढ़िया प्रोजेक्ट एक चला रहे हैं, जिसमें कि सारे रशिया में हम लोग एक प्रकार से बहुत कुछ आयुर्वेद और योग इन दोनों की शिक्षा को प्रदान कर सकेंगे। ये तीन राष्ट्र ऐसे हैं, Russia, China and India, Bharat. हम तीनों मिलकर के सारे भारत, सारे विश्व की आबादी का लगभग लगभग आधा परसेंट हम लोग रिप्रेजेंट करते हैं। यदि ये तीन राष्ट्र मिल जाएं और मिलकर के सारे देश की, विश्व की संस्कृति को प्रभावित करें, तो मित्रों ये भारतीय संस्कृति होगी जो कि पूरे देश विश्व में डोमिनेट करेगी और सारा विश्व जो है भारतीय संस्कृति में हो जाएगा, ऐसा मुझे लगता है। तो ये प्रयास उसी दिशा में चल रहा है।
ये जो छात्र छात्राएं आपके पास से होके गए हैं, ये लोग इंटर्नशिप में जाते हैं तीन महीने के लिए। तीन महीने से, तीन महीने की इंटर्नशिप की इनकी जो ट्रेनिंग है उसमें इनको प्रैक्टिकल ट्रेनिंग दिलाई जाती है कि इनको कार्यक्षेत्र में जाकर क्या करना है। इनको अपना प्रोफेशनल ट्रेनिंग भी मिले और अपने इसके अलावा अन्य और चीज़ें भी जान सकें। इसके लिए हमारे ये जो इंटर्नशिप का जो प्रशिक्षण है बड़ा उपयोगी रहा है। हमारे यहाँ दीक्षारंभ संस्कार होता है मैडम, आपको अनुमान होगा कि दीक्षांत समारोह यहाँ हो रहा है। तो दीक्षा, दीक्षांत का मतलब होता है कन्वोकेशन, दीक्षारंभ का मतलब होता है इनिशिएशन। तो there is no other university which is, which is, convening this type of initiation ceremony. मतलब कहीं भी ज्ञान दीक्षा समारोह नहीं होता। हम लोग ज्ञान दीक्षा समारोह करते हैं और ज्ञान दीक्षा के साथ साथ हम लोग कन्वोकेशन भी के साथ समापन करते हैं। जहाँ शुरुआत ही नहीं है वहाँ समापन कैसे होगा? तो शुरुआत नहीं होती, इसलिए मैं समझता हूँ कि बच्चों में बहुत सारी जो आज हम देख रहे हैं यूनिवर्सिटी जलाना, यूनिवर्सिटी में आग लगा देना, यूनिवर्सिटी में इस तरह की जो आफतें आ रही हैं, आप as a chancellor of the whole Uttarakhand universities you know very well that you are very much aware कि how the indiscipline is increasing in the education field. So we are trying to provide those sanskar as talked by our education minister, our uh, honorable minister Madan Kaushik ji. हम लोग वो संस्कार देने की कोशिश कर रहे हैं जिनके माध्यम से वो चीज़ें जो आज विश्वविद्यालय में पनप रही हैं वो न हो। शिक्षा जरूरी है, पर शिक्षा के साथ विद्या भी जरूरी है। शिक्षा is education and Vidya is intellect with wisdom. Wisdom जिसके साथ ये भी जुड़ा हो कि हमें संवेदना को भी उपयोग में लाना है, भाव संवेदना को भी अपने जीवन में उतारना है। तो ये जो दोनों चीज़ें हैं, शिक्षा और विद्या, जब तक दोनों मिलेंगे नहीं तब तक सारी समस्याएं आज जो हैं वो ख़त्म नहीं होंगी। सभी उपस्थित बच्चों को, जितने भी यहाँ हैं छात्र छात्रा हैं, उन सबको मैं हार्दिक बधाई देना चाहता हूँ और ये कहना चाहता हूँ, आप सभी जो यहाँ से डिग्री लेकर जा रहे हैं या डिग्री लेकर यहाँ हमारे यहाँ आगे पढ़ रहे हैं, आप सभी को आज स्नातक बनने, परास्नातक बनने और पीएचडी प्राप्त होने पर बहुत बहुत बधाई हो। हमारे पहले कन्वोकेशन में हम कोई पीएचडी नहीं दे पाए थे, हमको दो ही साल हुए थे। दूसरा कन्वोकेशन में, हमारे पहले कन्वोकेशन में वाइस प्रेसिडेंट श्री भैरव सिंह शेखावत जी आए थे। दूसरे कन्वोकेशन में माननीय राष्ट्रपति महोदय श्री एपीजे कलाम साहब आए थे 2006 में। ये तीसरा कन्वोकेशन है जिसमें हम लोग आप लोगों को इतनी डिग्री दे रहे हैं, क्योंकि तीन साल का पीरियड हो गया, डिग्रीज तैयार हो गई पीएचडी की। तो पीएचडी की डिग्री जितनी रेडी हैं उन सबको, ये सब 2002 से अभी तक की पूरी पीएचडी, सात साल की पीएचडीज हैं जो एक्यूमुलेटेड हैं, वो आपके द्वारा दी गई। मैं आप सबको बधाई देता हूं जो आप यहाँ धीरे धैर्य के साथ यहाँ बैठे हुए हैं। माननीय गवर्नर साहब, मैं आपको बता देना चाहता हूं कि पर्यटन के क्षेत्र में अनेकानेक प्रकार के नए प्रयोग चल रहे हैं सरकार के द्वारा, उत्तराखंड और न केवल उत्तराखंड बल्कि राष्ट्र भारत सरकार के द्वारा।
भारत सरकार के इन प्रयोगों में हमने भी अपना एक प्रयोग जोड़ा है कि हम पर्यटन के विभिन्न प्रकल्प, स्पिरिचुअल टूरिज्म, एडवेंचर टूरिज्म, उसके साथ साथ जो हिल टूरिज्म, इनमें कई तरह के इनपुट्स हम देने की कोशिश करते हैं और हमारे बच्चे उसमें ट्रेन हुए हैं। आगे चल के इस, इस राज्य से बहुत सारी अपेक्षाएं लोगों ने की हैं। मुझे उम्मीद है कि इस राज्य की अपेक्षाओं के अनुरूप हमारा विश्वविद्यालय उतर सकेगा। आप सभी को खूब खूब बधाई हो। हमारे माननीय, अ, गवर्नर साहिबा का मैं खूब खूब धन्यवाद देता हूँ कि वह हमारा आमंत्रण स्वीकार करके आई। हमारे माननीय मदन कौशिक जी हमारे अपने हैं, फिर भी मैं आपको ये मान करके कि हमारा अपना मानते हुए जब हम आपको बुलाते हैं आप आ जाते हैं। खूब खूब बधाई।
श्रद्धेय कुलाधिपति जी के भाव भरे उद्बोधन के पश्चात अब मैं माननीय राज्यपाल महोदया से निवेदन करता हूँ कि वे अपने उद्बोधन से हमें लाभान्वित करने की कृपा करें।
मंत्री जी मदन कौशिक, चांसलर साहब doctor P Pandya, vice chancellor doctor S P Mishra, dean of academics professor O P Mishra, registrar doctor R P Karmyogi, यहाँ उपस्थित हुए हमारे विदेश से आए हुए हमारे गेस्ट, हमारे विद्यार्थी, फैकल्टी और अन्य भाइयों बहनों, पहले ही बोलना चाहती हूँ, मैं दक्षिण भारत की हूँ, मेरी हिंदी आप लोगों के जैसे शुद्ध हिंदी नहीं है। मैं तो पांच भाषाएं बोलती हूँ, पर आम जनता की भाषा बोलती हूँ। यहाँ आने के बाद मैंने देखा है कि उत्तराखंड देवभूमि में बिल्कुल शुद्ध संस्कृति हिंदी बोली जाती है, जिससे हमारे जैसे लोगों को थोड़ी तकलीफ होती है। देव संस्कृति विश्वविद्यालय में आकर मुझे बड़ी प्रसन्नता हुई है। इस विश्वविद्यालय की कई विशेषताएं मैंने सुनी हैं। यह उत्तराखंड का प्रथम निजी विश्वविद्यालय है। समाज की भलाई के लिए आचार्य श्री राम शर्मा जी ऐसा विश्वविद्यालय बनाना चाहते थे जिसमें विद्यार्थी को ऐसी शिक्षा दी जाए जो मानव जीवन की समस्याओं के समाधान में सहायक हो और विद्यार्थी समाज के लिए ज़्यादा उपयोगी बन सके।
इसके लिए यह विश्वविद्यालय विद्यार्थियों और शिक्षा जगत को नई दिशा प्रदान कर रहा है। योग जीवन जीने का संपूर्ण विधा है। इसके स्वरूप को देश व विश्व के सामने लाना समय की बड़ी मांग है। यह विश्वविद्यालय योग विज्ञान के क्षेत्र में एमए, एमएससी के साथ दो डिप्लोमा और सर्टिफिकेट कोर्स संचालित कर रहा है। योग विज्ञान सहित क्लिनिकल साइकोलॉजी, पर्यटन, यज्ञ विज्ञान, भारतीय संस्कृति आदि क्षेत्रों में बड़े पैमाने पर रिसर्च का काम इस विश्वविद्यालय की गरिमा को बढ़ाएगा। आपकी पीएचडी ऐसी हो जिससे देव संस्कृति विश्वविद्यालय से उच्च स्तर की वैज्ञानिक विभूतियां निकलें। और मैं कहना चाहती हूँ कि राजभवन में पहला घंटा सवेरे योग के लिए दिया जाता है। मुश्किल होता है कभी-कभी, पर हम दोनों, मेरे हस्बैंड और मैं, सवेरे बहुत आ, कहें तो एंथुजियास्टिक योगिक बन रहे हैं। आयुर्वेद हर्बल संपदा उत्तराखंड की प्रमुख विशेषता है। देव संस्कृति विश्वविद्यालय द्वारा नेशनल हर्बल एक्सपो दो सौ दो हज़ार छः में प्रथम स्थान प्राप्त करना यह दिखाता है कि यहाँ के वरिष्ठ मार्गदर्शक इस दिशा में गहरी सोच रखते हैं। जैसे कहा गया, यह विश्वविद्यालय में हमारे देश के 20 स्टेट से और कई दूसरे बाहर के देशों से भी पढ़ाई के लिए विद्यार्थी आ रहे हैं। रूस से, साउथ कोरिया से, ईरान से, नेपाल से और शायद और कई देशों से यहाँ विद्यार्थी आ रहे हैं। मुझे बड़ी खुशी है, यह तो अभी डीम्ड यूनिवर्सिटी है, स्टेट यूनिवर्सिटी है, डीम्ड यूनिवर्सिटी बननी चाहिए, पर उससे ज़्यादा मुझे लगता है कि जो यहाँ काम हो रहा है इसको एक इंटरनेशनल यूनिवर्सिटी के जैसे काम चल रहा है।
जब मैं आई तब मुझे थोड़े स्टूडेंट्स मिले। मैंने पूछा आप कहाँ के हैं? कोई आंध्रा के हैं, कोई और कहीं के हैं। तो मैंने पूछा क्या यहाँ पहुँचने के पहले हिंदी सीख के आते हैं? भाषा किस भाषा में होती है यहाँ पे? तो उन्होंने कहा नहीं, दोनों भाषाएँ चलती हैं, पर यहाँ आने के बाद हम सब लोग हिंदी में बिल्कुल फ्लुएंट हो जाते हैं। मुझे बड़ी खुशी है। हमारे देश में भाषा के नाम से बहुत कुछ चलता है और मैं कहूँ तो देश एक है और भाषा कभी हमें अलग नहीं बनती है। It is a means of communication. एक दूसरे को समझने के लिए जिस भाषा में बोल सकें उस भाषा में बोलें, समझने की बात है और कम्युनिकेशन की बात है। तो इसके लिए मुझे बड़ी खुशी है कि यहाँ जो स्टूडेंट्स दूसरे दूसरे देशों से और दूसरे दूसरे हमारे देश के राज्यों से आते हैं, हिंदी सीखते हैं, प्रसिद्ध होते हैं वापस जाने के पहले। यह तो हमारी राष्ट्रभाषा है, पर हिंदी के स्टेट्स के लोगों से मैं कभी कहती हूँ कि कभी-कभी हमारी भाषा भी समझने की और थोड़ी कोशिश करके सीखने की आप भी थोड़ा सा मेहनत उठाइए। आप लोग कभी कहते हैं कि हिंदी बोलो, अगर मैं आपके पास आके कहूँ तो थोड़ा कन्नड़ बोलो, तो क्या हो जाएगा यहाँ पे? तो इसके लिए मैं ये भी कहना चाहती हूँ कि बहुत स्टेट्स के यहाँ बच्चे हैं, स्टूडेंट्स हैं, उनसे आप दूसरे स्टेट वाले भी थोड़ी उनकी भाषा समझने की कोशिश करें, ताकि यहाँ से आप जब जाएँगे आपको लगेगा कि आपने और कुछ पाया है, कुछ सीखा है। पर्यटन की बात हुई है। यहाँ आने के बाद मैंने तो ये राज्य की जो सुंदरता है, जो यहाँ के बहुत से टूरिस्ट ही नहीं रिलीजियस सेंटर्स हैं, इनको थोड़ा तो देखा है, इसके बारे में बहुत समझ लिया है। अब साहब मैं कहना चाहती हूँ, ये पहले बार हरिद्वार नहीं आई हूँ। पुराने दिनों में जब मैं राज्यपाल नहीं थी तब आम जनता के रूप में यहाँ आई हूँ। यहाँ आपके जो स्नान के लिए आपके महिलाओं का एक घाट होता है, हाँ, उधर भी गई हूँ, स्नान भी किया है और बहुत बार हरिद्वार आके गई हूँ। पर पर अभी तो जब आती हूँ तब सबको पता लगता है और कहीं जाना बड़ी मुश्किल हो गई है आजकल। ये लोग जो पीछे खड़े होते हैं यहाँ वहाँ जाने नहीं देते हैं। पर मुझे कहना है कि मुझे बड़ी खुशी है कि आपके कोर्सेज में आपने टूरिज्म का स्पेशल कोर्स इंट्रोड्यूस किया है। यहाँ तो अलग-अलग तरह का टूरिज्म हो सकता है, एडवेंचर टूरिज्म, रिलीजियस टूरिज्म। उसके अलावा मैं कहूँ तो यहाँ इतने सुंदर जगह है, वो जो मैंने परसों दिल्ली में कहा हमारे टूरिज्म डिपार्टमेंट को, इनक्रेडिबल इंडिया जो एडवर्टाइज करते हैं पूरे दुनिया में, मैंने उनको कहा इसमें तो आप लोगों को उत्तराखंड को लगा के अनडिस्कवर्ड इंडिया करके आपको प्रचार करना पड़ेगा, क्योंकि यहाँ की जो सुंदरता है हमारे देश में भी शायद बहुत से लोग नहीं जानते हैं। यहाँ की जब बात होती है तब तो बद्रीनाथ और यहाँ कुंभ मेला और कुछ इसी तरह की बातें होते हैं, पर इतने सुंदर दूसरे जगह भी हैं जहाँ पे अगर हम थोड़ा इंफ्रास्ट्रक्चर और ठीक तरह की पब्लिसिटी करें तो शायद पूरा उत्तराखंड की बजट टूरिज्म से ही चल पाएगी। मैं आपको कहना चाहती हूँ, आप यहाँ से जाएंगे, अन्य प्रांतों में जाएंगे, दूसरे दूसरे देशों में जाएंगे, आपको उत्तराखंड के बारे में बोलना पड़ेगा, पब्लिसिटी करनी पड़ेगी। और ये टूरिज्म का जो कोर्स है, मुझे लगता है कि इससे हमारे उत्तराखंड की सेवा बहुत हो सकती है। डिस्टेंस एजुकेशन का भी काम यहाँ से चल रहा है, पर मैंने इंदिरा गांधी ओपन यूनिवर्सिटी भी देखी है, दूसरे यूनिवर्सिटीज़ का भी काम देखा है। मुझे उम्मीद है, मुझे आशा है कि ये यूनिवर्सिटी का डिस्टेंस एजुकेशन का जो काम चलता है, इसको हम हमारे उत्तराखंड में पिछड़े हुए गांव-गांव तक पहुंचवाने की कोशिश करना। बहुत से यूनिवर्सिटीज़ हैं यहाँ, हमारी जो लिटरेसी है वो तो नेशनल एवरेज से भी ज़्यादा है, 71.8, बहुत उचित है। लेकिन आज भी मैं पढ़ती हूँ बहुत से पहाड़ के पिछड़े हुए इलाकों में, गांवों में स्कूल्स ठीक तरह से चलाना मुश्किल है, क्योंकि हमारी टीचर्स उधर नहीं जाना चाहती हैं।
अभी आप यहाँ से बहुत कुछ कहूँ तो पीएचडी, डिप्लोमा, डिग्री सब लेके जाएंगे। अपने बारे में ही मत सोचिए, समाज की सेवा के बारे में भी आपको सोचना पड़ेगा, जो इस विश्वविद्यालय का उद्देश्य है। You have to go from here as agents of change. समाज कल्याण, सोच विचार में बदलावन और एक मॉडर्न राज्य उत्तराखंड को बनाने की कोशिश आपको करनी पड़ेगी। यहाँ तो बहुत कुछ होना है, नई स्टेट है, सुंदर स्टेट है और यहाँ के लोग बहुत सरल और अच्छे हैं। देवभूमि कहा जाता है हमारे राज्य को। हमें तो इसको ध्यान में रखें, हमारे वैल्यूज, हमारी दृष्टि जो समाज के लिए है, इसको ठीक तरह से रखे। जब परिवर्तन आ रहा है पूरे दुनिया में, जहां बहुत हलचल चल रही है हमारे समाज में, राज्य में, राष्ट्र में और दुनिया में, यहाँ के हमारे छात्र छात्राओं से मैं आज यही विनती करना चाहती हूँ कि keep your feet firmly on the ground. Do not forget your past, do not forget your traditions and your culture, but let your vision and your eyes be focused on a future which will bring development, social justice, and equal rights for all citizens. मुझे बड़ी खुशी है कि मैं नहीं बोल रही हूँ, आपने कहा कि हमारी बहनें जो यहाँ पढ़ती हैं वो बहुत कुछ अचीव कर रही हैं। जब मेडल्स देखा, आपने देखा कि पुरुष कितने थे और हमारी बहनें कितनी थी। हमारी गर्ल स्टूडेंट्स कभी पढ़ाई में बहुत ध्यान देती हैं, पुरुषों के जैसे ज़्यादा डिस्ट्रैक्शंस नहीं होते हैं। और जहाँ भी मैंने देखा है, पहाड़ की बात की, पूरे देश में आप जाके देख लीजिए, महिलाएं जितनी मेहनत करती हैं, बाहर का काम करती हैं, घर चलाती हैं और जो भी कष्ट उठाती हैं उसको भूल के कभी बोला जाता है कि हम महिलाएं अबल हैं, हम, हम कुछ समझते नहीं हैं।
एक तो जमाना था जब बोला जाता था कि बेचारी महिला अपने आप को देख भी नहीं पाती है, जब बच्ची है तब पिताजी ने देखना है, जब शादी होती है पति देखेगा, और बुढ़ापे में बेटे को देखना है। वो अपने आप कुछ नहीं कर पाती है। पर आप यहाँ से पीएचडी, गोल्ड मेडल्स और diplomas, degrees, post graduate degrees लेके जा रही हैं। घूंघट लगा के घर में मत बैठिए। यहाँ से निकलते ही आपको अपने समाज में महिलाओं के कल्याण के लिए, समाज कल्याण के लिए और परिवर्तन लाने के लिए काम करना पड़ेगा। You are not been educated for yourself. You have been educated to become agents of change and to create a new world around you. ये याद रखिए। आपने अभी कहा कि बोझ उठाते हैं पहाड़ के ऊपर। मैं एक बार, मैं बहुत साल नॉर्थ ईस्ट में पार्टी के, मेरी पार्टी की तरफ से काम कर रही थी, इंचार्ज थी, बहुत घूमी हूँ कोने कोने से। एक बार मैं गाड़ी में जा रही थी, मैंने देखा कि एक बेचारी महिला अपने ऑन the back एक छोटा बच्चा को बांधा है, सिर पे बड़ी बास्केट जिसमें सब्जियां और कुछ लगाई हैं, इस हाथ में शाम को आग जलाने के लिए लकड़ी और दूसरे हाथ में और कोई तेल या कुछ उठा रही थी और पहाड़ में चल के ऊपर चल रही थी और उनके पीछे आदमी इतना बड़ा एक वॉकिंग स्टिक लेके चल रहा था। तो मैंने गाड़ी रोकी और मैंने उनको बुला के मर्द से पूछा कि ये आपकी बीबी है? बोला कि हाँ जी। मैंने पूछा ये बच्चा जो है वो आपका है? बोला हाँ जी। ऐसे आपको शर्म नहीं आती है? आप तो चल रहे हैं वॉकिंग स्टिक लेके और ये बेचारी महिला ये पूरा बोझ उठा के चल रही है, आप कुछ नहीं कर सकते हैं? पता है क्या बोले? I have to keep my hands free to protect her from danger. तो इसके लिए मेरे हाथ बिल्कुल काली हैं, कोई भी उसको अटैक करेगा, कुछ होगा तो उसको बचाने के लिए मेरे हाथ की जरूरत है। यह होता है आज भी समाज में। तो इसके लिए मैं आपसे बोलना चाहती हूँ, समाज का कल्याण, होना है तो सबको मिलके काम करना पड़ेगा, बोझ सबको उठाना पड़ेगा। आज भी हमारे गांवों में कास्ट सिस्टम हो, धर्म के नाम से हो या दूसरे किसी नाम से, बहुत कुछ मुश्किल उठानी पड़ती है। समाज में हमें सबको प्यार, विश्वास और दिव्यता रख के काम करना है। और हमारी जो सुंदर उत्तराखंड, जिसको देवभूमि कहा जाता है, इसकी जो परंपरा रही है, इसकी जो सभ्यता है, इसकी जो संस्कृति रही है, इसको बचाने में हमें काम करना पड़ेगा। मुझे बड़ी खुशी है कि ये थर्ड कॉन्वोकेशन में मुझे यहाँ आने का मौका मिला। पहला तो वाइस प्रेसिडेंट था, दूसरा तो राष्ट्रपति था। इन दोनों के सामने मैं छोटी हूँ, पर मुझे बड़ी खुशी है कि मुझे यहाँ आने का मौका मिला है। यहाँ तो अभी दो महीने में बहुत बड़ी कुंभ मेला शुरू हो रही है। बहुत कुछ काम आप लोगों को भी शायद करना पड़ेगा, सहयोग देना पड़ेगा इसको सक्सेस करने में। मैं भी आज सब देखने के लिए आई हूँ कि तैयारियाँ कैसी चल रही हैं। ये तो हमारे राज्य की नहीं, पूरी देश की इज्जत की बात है और हमें सबको मिलके इसको अच्छी तरह से चलाने में मदद करनी पड़ेगी। मैं सब छात्र छात्राओं को जिन्होंने आज PhD, gold medals, degrees, diplomas और क्या सब कुछ बोला है, जो मिली हैं, आप सबको मेरी तरफ से आशीर्वाद और बधाइयाँ देना चाहती हूँ। और मैं चाहती हूँ कि आने वाले वर्षों में आप यहाँ से निकलने के बाद सेवा में लग के कुछ काम करें। और last but not the least, आपके वाइस चांसलर ने एक organisation Divine India Youth Association, sorry, आपने दिया के नाम से चलाया है। ये बहुत अच्छी बात है। एक दिया जब जलता है तब रोशनी बढ़ती है। और ये ऑर्गेनाइजेशन मुझे लगता है कि हमारे राज्य में ही नहीं, आपके बीच में ही नहीं, पर पूरे देश में और पूरे दुनिया में ये दिव्य का चाय का जो रोशनी है उसको फैलाएगी। इसको ध्यान में रखिए, काम इस तरह से करिए कि ये दिया कभी जलता रहेगा और आसपास की जो आज वातावरण है इसको ये दिव्य से आप रोशनी लाके ठीक कर पाएंगे। धन्यवाद। जय हिंद।
अब मैं विश्वविद्यालय के महत्वपूर्ण प्रकाशन, दीक्षांत स्मारिका, देव संस्कृति जर्नल, अनुभूत एवं संस्कृत मंजूषा आदि पुस्तकों के विमोचन हेतु महामहिम राज्यपाल महोदया एवं समस्त अतिथियों को आमंत्रित करता हूँ। अब मैं माननीय कुलाधिपति जी से अनुरोध करता हूँ कि वे सम्माननीय अतिथियों को स्मृति चिन्ह भेंट करने की कृपा करें। अब मैं इस भाव भरे दीक्षांत समारोह के समापन के लिए माननीय कुलाधिपति जी से अनुमति चाहते हैं, समापन की घोषणा करें।
मैं अनुमति देता हूँ।
दीक्षांत समारोह अब विसर्जित होता है। सभी राष्ट्रगान के लिए अपने स्थान पर खड़े होने का कष्ट करें।
जन मन अधिनायक जय हे भाग्य विधाता। पंजाब सिंध गुजरात मराठा द्राविड़ उत्कल बंगा। विंध्य हिमाचल यमुना गंगा उच्छल जलधि तरंगा। तव शुभ नामे जागे, तव शुभ आशीष मांगे, गाहे तव जय गाथा। जन गण मंगलदायक जय हे भारत भाग्य विधाता। जय हे जय हे जय हे जय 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 हे।
ॐ द्यौः शान्तिरन्तरिक्षगुं शान्तिः पृथिवी शान्तिरापः शान्तिरोषधयः शान्तिः वनस्पतयः शान्तिर्विश्वे देवा शान्तिर्ब्रह्म शान्तिः सर्वगुं शान्तिः शान्तिरेव शान्तिः सा मा शान्तिरेधि। ॐ शान्तिः शान्तिः शान्तिः। सर्वारिष्ट शान्तिर्भवतु।